सो हेलो फ्रेंट्स एक बर फिर से स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल में आज के अपने इस वीडियो में हमारा जो टॉपिक है वो थोड़ा बहुत बहुत बीयर्ड से हटके है वैसे बीयर्ड में भी जब आपके एंट्रेंस उक्जाम देते हैं तो उसमें भी एक पूछे जा सकते हैं या फिर अगर कोई बनलब पूछना चाहिए हो तो पूछे जा सकते हैं इसे इसे बन सकते हैं अगर वैसे देखा जाए तो यह थोड़ा बहुत डिफरेंट क्वेंट कोपिक है आज कर जो टॉपिक हमारा है वो चंडरयान 3 के ऊपर होने वाला है चंड पूछे जाते हैं तो आज का हमारा वीडियो इसी के उपर है और में टॉपिक जो हट आपए से बूछ सकते हैं बनेंगे ही जरूर बनेंगे तो आज का वीडियो हमारा वीडियो में आगे चैनल से पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब निए तो make sure और आप इसे ज़रूर सब्सक्राइब करने और पासी पड़े बेल आइकन को ज़रूर तबाएं जब जब भी हम वीडियो डारे आपके पास नोटिफिशन की होगे और सबसे पहला आपको नोटिफिशन मिल सकेए वीडियो कर आपको पसंद आता है आपके लिएफ को लाइक करें और इस अब करें फ्रेंज के साथ जो शेयर करें अफेर्स हम यहां पे आपको बताने वाले हैं कि कितने important question जो है इससे बन सकते हैं तो यहां पे सबसे पहला जो हमने इस्तरार लगाया है काफी important question है और देखने के लिए मिल सकता है in future जो है काफी सारे exams में तो यहां पे हमने लिखा है कि भारत और हमने लिखा है चौथा क्योंकि नोट्स की तो पर हमने prepare के हैं तो that's why इसमें थोड़ा easy way में आपको यहां पे मिलेंगे तो भारत चौथा देश मतलब इंडिया जो है वो चौथा देश बन चुका है after मतलब landing ठीक है मतलब जब उसने चांद पर अपना जो है जहाज को land करा दिया ठीक है यान को land क करा दिया तो इंडिया यहां पर चौथा ऐसा देश बन चुका है जिसने successfully जो है अपने land अपने जो है रॉकेट को यहां पर land कराया है चांद पर ठीक है next question first हम यहां पर आपको यहां पर दिख रहा होगा ठीक है एक मिंट यहां A educate फिर स्थ स्थ है वो क्या है चंद्रिया थ्री मिज्ट भेजा गया था चंद्रियार थी जो मिज़ु है इस रोड़ाई भीज़गया था अगर आपको किसी में पूछी जाए तो ISRO की full form क्या है Indian Space Research Organization ठीक है Indian Space Research Organization इसकी जो है full form है तो यहाँ पर से ISRO से भी आपको काफी सारे important questions यहाँ पर मिल सकते हैं देखने के लिए exam में first है ISRO की स्थापना कब वीती ठीक है कब ISRO बन करके बना था तो इसका जो right answer है वो है 15 अगस्त 1909 को ठीक है 15 अगस्त 1909 को क्या है यह बन करके बना था मतलब स्थापना है इसकी second आपको पूछा जा सकता है ISRO का मुख्याले कहां है ISRO का मुख्याले बैंगलोर करनाटक में आता है अब यह दो important questions है जो कि आपको यहां पर याद रखने चाहिए कि यह स के भरतमान चेयरमेन है इस तो ही तो जो जो 8 जो जो इसके बरतमान चेयर्मेन है और इसकीonnique स्थापना किसने की दी मतलब इस रो जो बना बनके तयार हो था 15 गस 1909 को तो उस समय इसके संस्थापना को थे मतलब जिनोंने इसे बनाया है जिनोंने इसको मतलब बना के दिया है इसका इस रो को जिनोंने इस रो को बनाया है तो वो कौन है इसकी स्थापना किसने की है वो है बिक्रम सारा भाई ठीक है जिनके नाम पर जो है हमारे रॉकेट का नाम भी बिक्रम रखा गया था तो बिक्रम सारा भाई इसका इनके कौन है इस रोके क्या है संस्थापक है ठीक है बर्तिमान चेयर्मेन एसोमनाथ है और संस्थापक इसके कौन है बिक्रम सारा भाई नेक्स जो question इससे बन सकता है, question number two हम यहाँ पे देख लेते हैं, question number two है कि भारत द्वारा भीजे गए कुल मिशन, ठीक है, मतलब चंद्रमा पर, चांद पर भारत ने कितने मिशन भीजे हैं, ठीक है, भारत द्वारा भीजे गए कुल मिशन कितने हैं, जो चांद पर गए हैं, तो तीन मिसन अभी तक भारत ने भीज़े हैं, तीन बार जो है अपना रॉकेट चांद पर भीज़ा है इंडिया ने, पहला जो मिसन था इसका वो 22 अक्टोबर 2008 को भीजा गया था, ठीक है, यह लैंडिंग वाला क्या बोलेंगे से, मतलब यह लैंड वाला मिसन नहीं था इन लगा रहा है, और यह जो मिसन यह अभी भी carry on है, ठीक है, मतलब अभी भी चल रहा है, ठीक है, दूसरा जो मिसन इन उन ने भीज़ा था, वो 22 जुलाई 2019 को भीज़ा था, जो कि अनसक्सेसफुल हुआ, ठीक है, यह आपको यादट रटना है, कि अगर आपको पूछ दिया जो इंडिया द्वारा भीज़ा गया है, वो 14 जुलाई 2023 को भीज़ा गया था, जो की, ठीक है, 14 जुलाई 2023 को प्रतिवी से भीज़ा गया था, चांद पर, और यह 23 अगस्त को जो है, चांद पर लेंड हुआ, सक्सेसफुली, ठीक है, दो बच के 35 मिनट पर, जो है, इंडि नहीं है, 14 जुलाई को भीज़ा गया था, और 23 अगस्त को यह जो है, लेंड हुआ है, चंदरमा पर, ठीक है, तो यह जो कौशन नमर टूथ है, इससे भी आपके दो तीन कौशन से यहां पर जो है, बन चुके हैं, और अगर आपने यह कौशन ठीक से प्रिपेर कर लिया, तो यह समझेज़े, आपके तीन चार कौशन के आंसर आपको यहीं पर से हम मिल जाएंगे, ठीक है, तीन जो है मिसन भेज़े गे थे, पहला मिसन और बिटल मिसन था, वो लेंडिंग मिसन नहीं था, और बिटल मिसन है, लेंडिंग मिसन जो है, दूसरा और तीसरे वाले थ है वो है चंद्रमा चंद्रयान थ्री ठीक है क्या है चंद्रयान थ्री में मॉड्यूल कितने है कितने मॉड्यूल है तो कितने उसके पार्ट है एक तरफ से आप ये मान के चल सकते हैं में पार्ट ठीक है तो तीन इसमें module है, कौन-कौन से module है propulsion इसका एक module है दूर सा इसका lander है, पीस सा इसका rover है, ठीक है तो propulsion क्या करता है, ठीक है क्या इनके कार्य हैं, बेसिकली वो भी हम यहाँ पे देख लेते हैं, एक बार ठीक है, तो तीन पार्ट में से, जो पूरा चंद्रयान ठी, जो है, पृतिवी से land हुआ चान पर तो उसके तीन पार्ट आप यह मान के चल सकते हैं, कि तीन पार्ट में से डिवाइड किया गया है, तो पहला है propulsion, प्रपल्सन क्या करता है चान तक lander तथा rover को ले जाता है, ठीक है, चंद्रमा तक लेके जाता है, किसको lander को भी, और rover को भी, अब lander और rover क्या है, ठीक है lander और rover जो है, हमारे next part है तो lander क्या करता है, rover को land कराता है, lander स्थिर रहता है ठीक है, मान लिजए, यहां से जो है पूरा पूरा रोकेट हमने अपने स्क्रीन पर देखा वो गया ठीक है अब चांद पर जाने के लिए वो क्या करा उसने लेंडर रोवर को वो लेके गया कौन प्रपल्सन लेके गया जो उनके बाहर का जो है वो था ठीक है अब वो अलग हो जाता है आपका अंत्रिक्स में उसके बाद जो लेंडर है वो क्या करा चंद्रमा की सतय पर मतलब जिस mission के लिया जिस कारे के लिए उसे भीजा गया है वह कारे कौन करेगा basically rover करेगा ठीक है अब इन में भी एक और important question जो बन करके आ सकता है या आता है basically आपको यह पूछा जा सकता है कि बिक्रम नाम किसका था चंद्रयान 3 में बिक्रम नाम किसका थ बिक्रम नाम lander का था प्रज्ञान rover का था ठीक है तो जितना भी mission है मतलब जितने भी जो भी चीज़ें वहां सर्च करनी होगी जिस भी research के लिए भीजा गया है वो कौन करेगा प्रज्ञान करेगा यानि कि हमारा rover करेगा ठीक है और lander ने प्रज्ञान को जो है land करा दिया चांद की सतय पर ठीक है जिसका नाम था बिक्रम तो इसी बिक्रम का नाम रखा गया है बिक्रम सारभाय के नाम से जो की इस रोगे संसापक है ठीक है तो यहाँ पर question number 3 भी हमारा हो चुक है बढ़ते हैं अपने next questions के और next questions हमारे यहाँ पर हैं आपको यहाँ पर screen पर दिख चंद्रयान 3 mission की theme क्या है तो इसकी जो theme है वो क्या है science of the moon ठीक है यानि कि चंद्रमा का विज्ञान आप इसे बूल सकते हैं या फिर चंद्रमा के लिए विज्ञान कुछ भी आप बूल सकते हैं तो science of the moon यह इसकी theme है theme बहुत जार काफी important होती है क्योंकि यह जो है इतना आपको देखने के लिए नहीं मिलती है चाहे कितना भी आप newspaper बगरा पढ़ लेते हैं ठीक है तो theme बगरा यह चीजे भी देखनी चाहे जब यह कोई नया event होता है या फिर नई कोई research होती है तो उनके पीछे जो theme होती है वो भी आपको जो है learn करनी होती है तो यहाँ पे science of the moon जो है चंद्रयान mission की theme है ठीक है नेक्स्ट question है हमारा चंद्रयान 3 कहाँ पर land वा ठीक है यह तो वैसे तो important है बट काफी सारे लोगों को इसका knowledge भी होगा कि जो चंद्रयान 3 mission है वो कहाँ पर land वा दक्षन धुरूपर land वा था ठीक है और यहाँ पर क्या है हमने एक और मा क्या है कि no other country reached ठीक है वहाँ पर यानि कि दक्षन धुरूपर कोई और country वहाँ पर रीज नहीं हुई है कोई भी और country वहाँ पर अभी पहुची नहीं है ठीक है अच्छ ठीक है फिर 6th question है हमारा question number 6 क्या है जो कि है चंद्रयान 3 का कुल भार कितना था ठीक है टोटल वेट आपको बताना है चंद्रयान 3 का 3843 किलो ग्राम इसका वेट था एप्रॉक्स आपको 3900 भी कई सारे एक्जाम में देखने के लिए मिल सकता है तो आप एप्रॉक्स अगर आपको पूची जाए तो आप इसी के अकॉर्डिंग एप्रॉक्स वेल्यू भी लिख सकते हैं यहां पर है चंद्रयान 3 की कुल लागत टोटल कोस्ट कितनी बैठी चंद्रयान 3 को बनाने में तो जैसे कि हमने सुना ही है कि का बहुती कम पैसो में मतलब इतने में 615 करोड जो एक कीमत है इसमें और कंट्रीज तो प्रिपेर कर भी नहीं सकते हैं तो यहां पर बहुती कम लागत में जो है इंडिया ने यह यान जो है प्रिपेर कर दिया तो 615 करोड इसकी टोटल कोस्ट आए थी नेक्स्ट कॉश्शन है यहां पर कॉश्शन नमर 8 चंद्रयान 3 का प्रियोग किया गया मैं प्रियोग किया गया रॉकेट कौन सा है तो LVM3 ठीक है LVM3 रॉकेट इसमें प्रियोग किया गया था यह भी आपको याद रखना है नेक्स्ट है प्रोजेक्ट मैनेजर कौन है चंद्रयान 3 के मतलब कौन इसमें जो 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 ए प्रोजेक्ट था इसके मैनेजर कौन थे बिसिकली तो पी वीरा मुथूर्वेल ठीक है मुथूर्वेल तो यह है पी वीरा मुथूर्वेल यह इसके प्रोजेक्ट मैनेजर है कुलशन हम 10 है यहां पर पहला spacecraft जब मानव ने चांद पर भीजा था ठीक है ऐसा कौन सा पहला spacecraft था जो मानव नहीं था मतलब ठीक है उसमें मानव था और मानव वाला ही चांद पर भीजा गया था तो यह था Apollo 11 ठीक है Apollo 11 भीजा गया था और जैसे हमें पता ही है कि चांद पर सबसे पहले किसने कदम रखे यह कुशन आता है नीला में स्टांग तो नासा द्वारा भीजा गया था और नीला में स्टांग को भीजा गया था और जो रॉकेट था वो उसका नाम क्या था अपॉलो 11 ठीक है नेक्स्ट कोशन है हमारा यहां पर कोशन नमबर 11 क्या है कि पहला मानव रहित स्पेस्क्राफ ठीक है अभी से पहले का जो हमारा कोशन था उसमें क्या था मानव वाला स्पेस्क्राफ मिनलब जिसमें मानव गया था चांद पर अब यह क्या है कि जो पहला मानव रहित स्पेस् ठीक है जो की सोविद संग ने भीजा था ठीक है यह क्या है लूना टू है सोविद संग द्वारा भीजा गया था मानव रहित ट्वल्थ वाला कोशन है काफी ज़्याथ इंपोर्टेंट कोशन है कि सॉफ्ट लेंडिंग अच्छा यहां पर जो है चंद्रियान 3 के बारे में जो है कुछ इंपोर्टेंट और भी जादा बताने है हम आपको कि जो चंद्रियान 3 था ना वो क्या था सॉफ्ट लेंडिंग के द्वारा भी जा गया था ठीक है इससे पहले जितने भी अधर कंट्रिय जिन्होंने चंद्रिया पर लेंड कराया है उन्होंने सॉफ्ट लेंडिंग को अपनाया उन्होंने जो है डारेक्ट लेंडिंग को अपनाया जैसे अमेरिका है रस्या है और चाइन है तो इन्होंने जो है डायरेक्ट मैथर अपना है मतलब सीधा यहां प्रतिवी से गया और सीधा जो है चांद पर लेंड जा ठीक है बड़ जो इंडिया है उसने प्रतिवी से चांद पर जाने के लिए इस रॉकेट को ठीक है क्योंकि जैसे मैंने आपको बताया कि 14 आरी को से भीजा गया था 14 जुलाइक उसे भीजा गया था और वो कब पहुंचा चांद पर 30 अगस्त को पहुंचा ठीक है क्यों तो जो अधर कंट्रीज होती है जो डायरेक्ट मैथर्ट का यूज करते हैं जा डायरेक्ट लेंडिंग कराते हैं वो तीन से चार दिन या चार से पांथ इतने में जो ह लेंड करवा देती हैं पृतिवी से चांद पर अपने रॉकेट को ठीक है बट यहां पर इंडिया ने जो अपनाया वो सॉफ्ट लेंडिंग अपनाया था और यहां पर इस वजह से ही उसे 40 दिन का समय लगा हालां कि इसका एक फाइदा भी यह हुआ कि उप तो इंडिया क है जिसने दक्षिन दुरूपपर अपना जो है रॉकेट यहां पर लांच कर दिया है अपना जो है रॉकेट है उसे सक्सेफ़ुली अपर लैंड करा दिया है ठीक है। फिर अगर आप को चंद्रयान डू के बारे में पूछ दिया जायाय कि चंद्रियान टू में कितने देखा कि चंद्रयान 3 में भी 3 module थे, तो चंद्रयान 2 में भी कौन, कितने module है, 3 module है, बढ़ आपको इस तरीक से पूछा जा सकता है कि कौन सा missing था, ठीक है, या फिर चंद्रयान 2 में कौन सा, कौन कौन से module थे, इस तरीक से आपको 3 options आपको दिख सकते हैं, या फिर चंद्रयान 2 में कौन कौन से module थे, अगर आपको missing पूछा जाए, तो और्बिटल के उपर जो है, क्लिक करेंगे, ठीक है, तो यहाँ पर 3 module कौन कौन थे चंद्रयान 2 में, पहला था lander, दूसरा था orbital और तीसरा था यहाँ पर rover, ठीक है, तो 3 ही थे बट यहाँ पर, जो चंद्रयान 3 है, उसमें जो है, और्बिटल क्या था, missing था, ठीक है, चंद्रयान 3 में orbital missing था, ठीक है, तो I hope guys कि आपको हमारे वीडियो पसंद आया होगा, अगर आपको हमारे वीडियो पसंद आया है, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल को जब सब्स्राइब करें, thank you so much